दोस्तों, जब भी हमें कोई बीमारी होती है या बॉडी में किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम होती है तो हमें doctor के पास जाने की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन हम में से बहुत से लोग को यह नहीं पता है कि कौन से doctor के पास जाना चाहिए, क्योंकि इसमें क्या होता है कि मेडिकल लाइन में प्रत्येक बॉडी पार्ट्स का अलग-अलग specialist doctor होते हैं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम यही बताने वाले हैं कि कौन सी बीमारी में हमें किस doctor या डिपार्टमेंट में जाना चाहिए, क्योंकि जब तक हम सही doctor के पास नहीं जाएंगे तब तक हमें सही इलाज नहीं हो पाएगा। दोस्तों, इसमें प्रत्येक टॉपिक को हम तीन पार्ट्स में समझेंगे। पहला पार्ट्स में हम बॉडी पार्ट्स को देखेंगे, दूसरा पार्ट्स में बॉडी पार्ट्स का स्टडी को जानेंगे और तीसरा पार्ट्स में जो बॉडी पार्ट्स का स्पेशलिस्ट होते हैं उनका नाम जानेंगे। अब एक एक करके बॉडी पार्ट्स और उनके स्टडी और उनके स्पेशलिस्ट के नाम जानेंगे। तो इसमें पहला बॉडी पार्ट्स आएंगे हार्ट। इनको स्टडी को हम कार्डियोलॉजी बोलते हैं और इनका जो स्पेशलिस्ट होते हैं उनको कार्डियोलॉजिस्ट बोलते हैं। अगर किसी का दिल का बीमारी या दिल से कोई भी समस्या हो तो उनको कार्डियोलॉजिस्ट के पास जाना चाहिए। नेक्स्ट देखेंगे किडनी। किडनी के स्टडी को नेफ्रोलॉजी कहते हैं और उनके स्पेशलिस्ट को नेफ्रोलॉजिस्ट बोलते हैं। अगर किसी व्यक्ति का किडनी से रिलेटेड कोई disease हो या कोई प्रॉब्लम हो जैसे किडनी स्टोन, उनको नेफ्रोलॉजिस्ट से मिलना चाहिए। और नेक्स्ट बॉडी पार्ट है लीवर। इनके स्टडी को हेप्टोलॉजी और इनके स्पेशलिस्ट को हेप्टोलॉजिस्ट बोलते हैं। अगर किसी व्यक्ति का लीवर से रिलेटेड कोई disease जैसे डाइजेशन या फैटी लीवर हो जाए तो उनको हेप्टोलॉजिस्ट के पास जाना चाहिए। और नेक्स्ट बॉडी पार्ट है बोन। इनके स्टडी को हम ऑस्टियोलॉजी कहते हैं और इनके स्पेशलिस्ट को ऑस्टियोलॉजिस्ट कहते हैं। नेक्स्ट बॉडी पार्ट है हेयर। इनके स्टडी को ट्राइकोलॉजी और इनके स्पेशलिस्ट को ट्राइकोलॉजिस्ट कहते हैं। नेक्स्ट है आई। इनके स्टडी को ऑप्थेल्मोलॉजी और इनके स्पेशलिस्ट को ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट बोलते हैं। अगर किसी व्यक्ति को आई से रिलेटेड कोई disease हो या कोई प्रॉब्लम हो तो उनको ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट से मिलना चाहिए। नेक्स्ट बॉडी पार्ट है ब्रेन। इनके स्टडी को न्यूरोलॉजी और इनके स्पेशलिस्ट को न्यूरोलॉजिस्ट बोलते हैं। नेक्स्ट है स्टोमक। स्टोमक का स्टडी को गैस्ट्रोलॉजी और इनके स्पेशलिस्ट को गैस्ट्रोलॉजिस्ट बोलते हैं। नेक्स्ट है नोज। नोज के स्टडी को राइनोलॉजी और उनके स्पेशलिस्ट को राइनोलॉजिस्ट बोलते हैं। नेक्स्ट है लंग्स। लंग्स का स्टडी को पल्मोनोलॉजी और उनके स्पेशलिस्ट को पल्मोनोलॉजिस्ट बोलते हैं। Next body part urinary tract के बारे में जानेंगे। यूरिनरी ट्रैक्ट के स्टडी को यूरोलॉजी और उनके स्पेशलिस्ट को यूरोलॉजिस्ट बोलते हैं। अगर आपके यूरिनरी ट्रैक्ट में किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन या फिर उसमें पथरी हो जाए तो हमें यूरोलॉजिस्ट के पास जानी चाहिए। नेक्स्ट ब्लड। ब्लड का स्टडी को हेमेटोलॉजी और उनके स्पेशलिस्ट को हेमेटोलॉजिस्ट बोलते हैं।
नेक्स्ट स्किन। स्किन के स्टडी को डर्मेटोलॉजी और उनके स्पेशलिस्ट को डर्मेटोलॉजिस्ट बोलते हैं। नेक्स्ट है हार्मोन्स। हार्मोन्स के स्टडी को एंडोक्राइनोलॉजी और उनके स्पेशलिस्ट को एंडोक्राइनोलॉजिस्ट कहते हैं। हार्मोन्स हमारे बॉडी में पाए जाने वाले कुछ ऐसे केमिकल्स होते हैं जो कि हमारे बॉडी के कई सारी एक्टिविटी रेगुलेट करती हैं, जैसे थायराइड के हार्मोन्स या इंसुलिन के हार्मोन्स के रेगुलेट करने का काम करते हैं। नेक्स्ट है टूथ। टूथ के स्टडी को ओडोंटोलॉजी और उनके स्पेशलिस्ट को डेंटिस्ट बोलते हैं। नेक्स्ट है कैंसर। कैंसर के स्टडी को ओनकोलॉजी और उनके स्पेशलिस्ट को ओनकोलॉजिस्ट बोलते हैं। नेक्स्ट है मेडिकल इमेजिंग। इनके स्टडी को रेडियोलॉजी और इनके स्पेशलिस्ट को रेडियोलॉजिस्ट बोलते हैं। देखिए, इसमें बहुत सारी टेक्निक होती है जिसमें हमारी बॉडी का पिक्चर लेनी होती है, जैसे एक्सरे, सीटी स्कैन। इसके स्टडी को रेडियोलॉजी कहते हैं और इसके स्पेशलिस्ट को रेडियोलॉजिस्ट कहते हैं। नेक्स्ट है माइंड या मेंटल हेल्थ। इसके स्टडी को साइकोलॉजी और इसके स्पेशलिस्ट को साइकोलॉजिस्ट बोलते हैं। इसमें माइंड से रिलेटेड कोई भी बीमारी होता है जैसे डिप्रेशन, एंजाइटी वगैरह वगैरह, तो हमें साइकोलॉजिस्ट के पास जानी चाहिए। नेक्स्ट है प्रेगनेंसी या चाइल्ड बर्थ। इसके स्टडी को गायनेकोलॉजी और इनके स्पेशलिस्ट को गायनेकोलॉजिस्ट बोलते हैं। इसमें लेडीज को प्रेगनेंसी के टाइम या चाइल्ड बर्थ के टाइम उन्हें गायनेकोलॉजिस्ट से मिलना चाहिए।